भारत में कपास की कीमतें नौ महीने के अपने ऊपरी स्तर पर पहुँच गई हैं, क्योंकि फसल की कम आवक और उच्च मांग के कारण कपास की कीमतें प्रति कैंडी साठ हजार रुपये के स्तर को पार कर गई हैं और वैश्विक स्तर पर कपास की कीमतें 18 महीने के ऊपरी स्तरों पर कारोबार करती दिखाई दे रही हैं, जो कि सितंबर 2022 के बाद सबसे बड़ी बढ़त है। वहीं फरवरी 2024 में कीमतों में वैश्विक स्तर पर 27 फीसद तो भारत में 16 फीसद की बढ़ोतरी देखी गई है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कॉटन के स्टॉक में लगातार कमी आने के कारण मांग में बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिससे जिसके चलते कपास की कीमतों में तेजी देखी गई है। जानकारों का कहना है कि किसानों को भी बाजार पर नजर रखकर कपास बेचने का फैसला करना चाहिए। फिलहाल कपास के भाव सात हजार से पिचहत्तर सौ रुपये पर देखने को मिल रहे हैं। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक इस वर्ष देश भर में 300 लाख गांठ यानी 1500 लाख क्विंटल कपास की उत्पादकता का अनुमान लगाया गया था। उसमें से 80 फीसदी कपास बाजार में आ चुका है। इसकी मात्रा करीब 1200 लाख क्विंटल है। महाराष्ट्र को ध्यान में रखते हुए 80 लाख गांठों में से 60 लाख गांठ कपास का प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज द्वारा प्रयोग किया जा चुका है। वहीं कच्चे कपास के मामले में जहां महाराष्ट्र की उत्पादकता 400 लाख क्विंटल कपास है, वहीं 300 लाख क्विंटल कपास बाजार में आ चुका है। फिलहाल 100 लाख क्विंटल कपास किसानों के पास बचा है, यानी कि 20 लाख गांठ। जिन किसानों के पास कपास का यह शेष स्टॉक बचा है, वे ही अब बढ़ रही कीमतों का फायदा उठा सकते हैं। वहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कपास का स्टॉक लगातार कम हो रहा है और नतीजा ये हुआ कि रेट बढ़ गए। पिछले सप्ताह से पहले कपास के भाव बासठ सौ से पैंसठ सौ रुपये थे, अब ये दरें सात हजार से पिचहत्तर सौ रुपये तक पहुंच चुकी हैं। वहीं आपको बता दें कि अकोला बाजार समिति में कीमतें आठ हजार रुपये तक पहुंचने की भी कुछ रसीदें सोशल मीडिया पर वायरल की गई हैं। इससे कीमतों में लगातार उतार चढ़ाव हो रहा है। इसीलिए जानकारों का कहना है कि किसानों को कपास को बेचने संबंधी अपने निर्णय को मार्केट को ध्यान में रखकर लेना चाहिए। जिन किसानों के पास कपास का स्टॉक रखा है वो धीरे-धीरे इसको मार्केट में निकाल सकते हैं। Bureau report, market times TV.